हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का EDUSESSION में। फ्रेंड्स, बात करते हैं UPTET 23 जनवरी ANSWER KEY के संबंध में। तो फ्रेंड्स, आपकी कल शाम को जो है OFFICIAL ANSWER KEY जारी हो गई है और प्राथमिक और जो है अपर प्राइमरी लेवल की दोनों की ANSWER KEY मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर रखी है। तो आपको यदि ANSWER KEY नहीं मिली है, आपको डाउनलोड करने में प्रॉब्लम हो रही है, तो आप जो है वहाँ से जाके अपनी ANSWER KEY मिलान कर सकते हैं। फ्रेंड्स, सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा जो है वो है कितने कॉमन अंक मिलेंगे, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट ऐसे हैं जो इनको निराशा हाथ लगी है और कुछ नंबर से जो है वो अपने आप को मतलब डिसक्वालीफाई समझ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, जिनका भी जनरल है, और जनरल में आपको पता ही होगा कि जनरल जो कैटेगरी होती है तो जनरल कैटेगरी में आपको 90 अंक प्राप्त करने होते हैं, यानी कि टोटल का आपको जो है 60% प्राप्त करना होता है। तो फ्रेंड्स, जिन लोगों के नंबर जो है जनरल कैटेगरी में है 88 नंबर है, 89 नंबर है, तो वो लोग परेशान बिल्कुल ना हो, आपको कॉमन अंक मिलेगा। फिलहाल जो अभी आंसर शीट आई है उसमें आपको कॉमन अंक नहीं दिए गए हैं। ये आयोग के द्वारा जो है आंसर जो सही माने गए हैं उनके अनुसार कॉमन अंक अभी नहीं दिया गया है। जो आयोग ने समझा है उनको अपने अनुसार उन्होंने ANSWER KEY जारी कर दी गई है। और ये ANSWER KEY में अब आपको कॉमन अंक किस प्रकार से मिलेंगे वो भी हम आपको बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, बात करते हैं OBC SC ST category की। तो फ्रेंड्स, आप सभी को पता होगा OBC SC ST category में आपको 55% अंक प्राप्त करने होते हैं। तो 55 अंक परसेंट प्राप्त करने के लिए जो है आपको 82 अंक लाने होते हैं। तो फ्रेंड्स, जिन कैंडिडेट जो कैंडिडेट जो है OBC SC ST category से बिलोंग करते हैं और उनके नंबर जो है 80 और 81 हैं, तो ऐसे कैंडिडेट बिल्कुल परेशान ना हो, आपको कॉमन अंक मिल सकता है। और कॉमन अंक किस प्रकार से मिलते हैं वो भी चीज़ आपको समझ लेनी है। फ्रेंड्स, आज 28 जनवरी है और 28 जनवरी से जो है 1 फरवरी तक जो है इसके जो आपत्ति है, क्वेश्चन पर आपत्ति जो है पाँच सौ रुपये फीस देके आप जो है आपत्ति कर सकते हैं। तो आपत्ति जब उस पर कॉमन अंक किस प्रकार से मिलेंगे, जैसे कि आपने एक हिंदी का क्वेश्चन था आँख की किरकिरी होना, तो आँख की किरकिरी होना उसमें जो है चार ऑप्शंस दिए थे, तो दो ऑप्शंस ऐसे थे जो उसके सही हैं। एक क्वेश्चन जो इसका ऑप्शन था वो था अप्रिय लगना और एक था कष्टदायक होना। तो अप्रिय लगना और कष्टदायक होना, कष्टदायक होना, ये दो, दो ऑप्शन जिसने भी कष्टदायक भरा है उसका भी सही माना जाएगा, और अप्रिय लगना जिसने जो है ऑप्शन पर गोला किया है तो उसका भी आंसर जो है वो सही होगा। तो फ्रेंड्स, इस ये दोनों जो है उन पे जो है जिसने भी टिक किया है तो उनको जो है नंबर मिलेंगे। उनका भी जो, जो अप्रिय लगना जिसने किया है उसको भी नंबर मिलेंगे और जिसने कष्टदायक किया है उनको भी नंबर जो है दिया जाएगा। ऐसा नहीं होता है कि चार में से कोई भी कर दिया और आपको कॉमन अंक दे दिया जाए। कॉमन अंक चार में से कोई ही भी लगाने पर कॉमन अंक तब मिलता है जब कोई क्वेश्चन ही गलत होता है और या फिर उसके चारों आंसर सही होते हैं। फ्रेंड्स, ऐसा बहुत ही कम होता है जो क्वेश्चन गलत हो या उसके चारों ऑप्शन जो है सही हों।
जब क्वेश्चन के दो ऑप्शन जो है सही होते हैं और दो में से आपने कोई भी, चाहे आपने ऊपर वाला ये चूज किया है या ये वाला चूज किया है, इनमें से कोई भी आपने चूज किया है तब भी आपका आंसर सही होता है, तो आपको एक अंक जो है प्रदान कर दिया जाता है। इस प्रकार से जो है कॉमन अंक दिए जाते हैं। तो फ्रेंड्स आपको जो है कुछ क्वेश्चन पर कॉमन अंक दे दिए जाएंगे, तो वहाँ से जो है आप यदि जो है 88 जिनके भी क्वेश्चन आंसर बन रहे हैं जनरल में 88, 89, तो आपके 90 हो जाएंगे। आप परेशान ना हो, आपके 90 हो जाएंगे। और जिनके भी ओबीसी एससी एसटी कैटेगरी से हैं 80 या 81 नंबर हैं तो आप जो है क्वालिफाई हो जाएंगे, आपके 82 नंबर हो जाएंगे। और फ्रेंड्स जो चैनल वाले जो चैनल वाले आपसे ये कह रहे हैं कि 14 नंबर कॉमन मिलने वाले हैं, तो फ्रेंड्स ऐसे लोगों के बातों में ना आए। चौदह नंबर आज दिन तक किसी एग्जाम में कॉमन नंबर नहीं दिए गए हैं और ना आपको मिलने वाले हैं, ना क्वेश्चन इतने गलत थे। लोग जो है ऐसी झूठी अफवाह उड़ाते रहते हैं अपने चैनल पे व्यूज लाने के लिए, अपने सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए, ऐसी झूठी बातों को बता के बच्चों को गुमराह करते हैं। तो फ्रेंड्स आपको चौदह अंक नहीं मिलने वाले हैं। हाँ, यदि आपके दो नंबर कम हैं, दो तीन भी मान सकते हैं, इतने भी कॉमन अंक मिल जाते हैं बच्चों को। इतने क्वेश्चन जो हैं कभी-कभी ऑप्शन जो है आयोग के द्वारा बनाने में तो ऑप्शन ऐसे रख दिए जाते हैं जिससे जो है बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, दो आंसर सही होते हैं तो दो तीन नंबर कॉमन अंक मिलना जो है मामूली सी चीज़ है। यदि आपसे चौदह और दस नंबर जो भी बता रहे हैं तो आप ऐसे लोगों पर भरोसा बिल्कुल ना करें, आपको इतने कॉमन अंक नहीं मिलेंगे। आपको भले ही सुनने में बुरा लग रहा हो बट ये चौदह नंबर आपको कॉमन अंक मिलने वाले नहीं हैं। आप जो है यदि आपके ज़्यादा जो है नंबर कम हो रहे हैं, जिन कैंडिडेट के बहुत ज़्यादा नंबर कम हैं और जैसे किसी के जो है जनरल कैटेगरी से हैं और आपके सिर्फ एट्टी नंबर हैं और आप सोच रहे हैं हमारे दस नंबर बढ़ के जो है नाइन्टी हो जाएंगे, तो फ्रेंड्स आपके नाइन्टी नहीं होंगे। आपको सुनने में भले ही बुरा लग रहा हो बट आपको फिर से तैयारी शुरू कर देनी है। सी टेट आने वाला है फिर से और टेट आएगा तो आपको फिर से तैयारी करनी है और आपको अगले बार जो है अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त करने हैं। यही ओबीसी कैटेगरी के साथ है, आपके दो तीन नंबर कम है तो आपको कॉमन अंक मिल जाएंगे, आप क्वालिफाई हो जाओगे। और इससे ज़्यादा या आपके दस पंद्रह पाँच नंबर कम है तो पाँच नंबर भी आपको कॉमन अंक नहीं मिलने वाले हैं। ये जो भी कह रहा है वो गलत है, झूठ है। तो फ्रेंड्स यही जानकारी आप सभी को देनी थी। यदि आपके दो तीन नंबर कम है तो आप बिल्कुल परेशान ना हो, आप क्वालिफाई हो जाएंगे, आपको कॉमन अंक मिलेगा। और ये कॉमन अंक जो है आपको तेईस फरवरी की, तेईस फरवरी को जो OFFICIAL ANSWER KEY आएगी उसमें आपको ये आपको कॉमन अंक मिल जाएंगे। अभी फ़िलहाल जो है आंसर की सिर्फ जारी हुई है, जो आयोग ने आंसर सही माने हैं उनके अनुसार जारी हुई है। और जब तेईस फरवरी को आंसर की आएगी उसमें आपको कॉमन अंक वाली आंसर की मिलेगी। तो फ्रेंड्स यही सारी जानकारी आप सभी को देनी थी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें और वीडियो को फ्रेंड्स शेयर भी कर दिया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।